हेलो गाइज वेलकम अगीन माई न्यू वीडियो इस वीडियो में हम होम मेड सीरम बनाने जा रहे हैं जो कि हमारी फेस को गलो करेगा चमक लाएगा और कलर फियर करेगा बहुत ही अच्छा सीरम है हम सिर्फ जो हमारे घर पर चीज़े अवले बनोती है उससे ही हम यह हम मेड सीरम बनाएंगे तो इसके लिए हमें ज्यादा खर्चा भी करने की जुरूरत नहीं है यहाँ पर सबसे पहले हमें दो या तीन चमच गुलाब्ज लेना है आप किसी भी क्वायलटी का किसी भी कंपनी का ले सकते हो यह घर में बना हुआ भी ले सकते हो तो मेरे पास यह है स इसके स्मेल बहुत अच्छी है और इसके साथ ही जो है यह मेरे पास अलोवेरा जिल है अभी मैं इसमें जो है यह अलोवेरा जिल डालने वाली हूं जो कि मैं हाफ टेबल स्पून के क्रीब डाल रही हूं आप इसे फ्रेश भी डाल सकते हैं इसमें और इसके साथ ही मैं ग्लीसरीन डाल रही हूं हम दो या दो जो स्पून है ग्लीसरीन के डालेंगे इसमें हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है डालने के बाद यह जो सीरम है हमारे फेस में बहुत ग्लोल आता है हम इसको हलके से हैंड से कभी भी फेस को दोने के बाद साफ करने के बाद इसको लगा सकते हैं तो यहां पर ही मैं दो टेबल स्पून जो मेरे पास स्पून है उसके कोर्डिंग ग्लीसरीन ले रहे हूं इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेना है हम इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं अगर हमें ज्यादा बनाना है तो हम इसको दस से पंदरा दिन के लिए भी रख सकते हैं वैसे तो वन वन के लिए भी स्टोल कर सकते हैं इसमें दो विटामीनी के कैपसूल है वो एड करूंगी यह हमारी स्कीन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं तो यहाँ पर यह मैंने विटामीनी का कैपसूल है इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और साथ ही यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कोकोने टोल डाला है तो यह सर्दी की वैसे जमा हुआ है हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह हमारा सिर्म बहुत ही अच्छा इसका अगर हम डेली यूज करेंगी तो हमारी स्कीन ग्लो करने लगी है हम इसका जो है दिन में दो बार भी लगा सकते हैं मौनीं में और रात को सोते हुए तो यह जो सीर्म है बहुत ही अच्छा है इसका अच्छा है स्कीन आपकी बिल्कुल ग्लो करेगी चमक आ जाएगी आप अपनी एस से बहुत कम लगोगे इसका इतना चरजर्ट है और सबी चीज़े घर पर इसली अवलेबल है कोई इसमें खर्चा भी नहीं है मिल जाती है आराम से तो बहुत ही अच्छा सिर्म है हम महिंगे महिंगे से मार्केट से खरीटते हैं लेकिन यह हम घर पर ही इससे बना सकते हैं और इसका यूज करो तो इसका अच्छा आपको मिलेगा आपकी स्कीन ग्लो करेगी चमक आ जाएगी मिलकुल आप इससे स्टोर करके रख सकते हो इस तरह से आप खुदी देख सकते हूं कि फड़क इतना जादा है इतनी शाइन आगी यह लगाती ही यह बहुत यह अच्छा सेरम है प्लीज आप इससे जुरूर ट्राइग किजिए यह विम रेमडी जरूर है लेकिन इसका जो असर है बहुत अच्छा बहुत महेंगे-महेंगे से अच्छास ने यह उच्छा अच्छे इसका थैम हैं तो प्लीस आप से ज़ूर योज़ कीज आप देखिए सब्सक्राइब करें दिखाए दिया कि अभी तक शाहिन है इसके अंदर और इस वाले हैंड पर नहीं उसकिया है तो देखो आप किस तरह से लग रहा है यह वाला हैंड किस तरह से लग रहा है बहुत इफेक्टिव है इसका जल्ड बहुत अच्छा स्कीन आप एकदम गलो करने लगी शाइन आजाएगी जिनकी स्कीन रफ है यह जिनका ऐसे लगते है कि बिल्कुल डल हो गई इसकीन तो उसमें चमक आजाएगी ब्राइट हो जाएगा फेस और गलोइंग करने लगी इस बहुत अच्छा है तो प्रीस आप इसे जुरूर ट्राइग कीजिए मेरे चैनल को लाइक शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए और बताएगा कि आपको कैसी होम रेमडी लगी है थैंक यू